स्टू फोर शिक्स एट तेंग ट्वल फोर्टीन शिक्टीन एक टेइन इन ट्विंटी और केप्ट इन अबैग अकाव जोन अट्रेंडम फोम देग फाइंड फाइंड फोर्टीन अगर आप इनको काउंट करेंगे तो यह टें गिंदी तो इसका मतलब क्या हो जाएगा जो सैंपल स्पेस है हमारा उसमें एनस आ रहा है है तिन और यह स्जर्ण सबी जागे काम है दा प्राइम Kiya किया कोह और देखे लेग diri को यदे नहीं है बट एक नमबर ऐसा है तो जो इवेल भी होता है और प्राइम भी होता है प्राइम है तो अब हम लोग probability of getting a prime number यहां से हमारा जो event हो रहा है n e event of getting a prime number उसका n e number of elements in e आ जा रहा है one तो probability of getting a prime number क्या हो जाएगा n e divided by ns n e क्या है one और ns तो हमेशा ही 10 रहने वाला है तो हमारा prime number वाला probability 1 by 10 आ रही है अब उसके बाद a number divisible by 4 तो इस बार जो elements हैं थोड़े से जादा होंगे divisible by 4 में क्या जाएगा 4, 8, 12, 16 और last वाला 20 भी आ जाएगा तो यहां से हम लोग बोलेंगे therefore n e अब यह वाला event हो गया क्या number divisible by 4 तो यहां पर कितने हो जा रहे है 5 और ns हमेशा 10 होगा therefore p a number divisible by 4 इसकी probability हो जाएगी n e divided by ns तो 5 divided by 10 यह हो जा रहा है 1 by 2 और आगे देखते हैं a number that is multiple of 6 तो 6 के multiple क्या क्या है 6 खुद 12 और 18 तो अब यहां पर हमारे पास p probability of getting number that is multiple of 6 इसके लिए फिर बहुत आसान है कितने elements हैं यहां पर n e कितना हो रहा है 3 तो 3 divided by जो भी आपको ns है वो 10 तो यह हो जाएगा बस 3 by 10 ही रहेगा कुछ भी आगे चैंसल नहीं होगा तो box में जो हैं वो हमारे answers हैं उसके बाद p odd calculate कर रहे हैं odd numbers यहां पर तो अरे कोई भी नहीं है तो therefore n e is equal to 0 तो p odd जो हो जा रहा है वो हो जा रहा है 0 divided by 10 तो यह इसका answer है 0